प्रेटलाइन्स बिहार देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके सात्री यांग्स और पटना में गंदगी का मामला सदन में भी गुंजने लगा है पटना शहर जो कि गंदिगी के मामले में काफी शुरुवाती रैंक में हैं ऐसे में विश्व भर में पटना जिस तरीके से सबसे ज्यादा गंदा शहर में गिना जा रहा है और इसको लेकर सदन में भी जम कर चर्चाएं हुई हैं और इस सब मुद्दों पर बिहार सरकार में मुख्य मंत्री नगर विकास मंत्री तारकिशोर प्रसाद ने क्या कुछ कहा है आप सुनिये सुविधा उपलब्द है तथा एक और MRF Material Recovery Facility सुविधा है तो निवदा प्रकरिया धीन है इसके अत्रिक्त पांच मेट्रिक टन प्रतिदिन छमता का प्लास्टिक अपसिस्ट प्रसंसकरन का प्लांट CIPET Central Institute of Plastic Engineering Technology के सहोग से अस्थापित है जहां तक पटना अस्थित रामचक बैडिया में कच्रे का प्रसंसकरन का प्रस्ण है यहां पर भी BIO Mining 35 से सुखे कच्रे के प्रसंसकरन की प्रकरिया प्रारम्ब कर दी गई है इसके अत्रिक्त राजी के 81 नगर निकायों में सुखे कच्रे के प्रसंसकरन है तू एक एक मेटियरियल रिकॉबरी फैसिलिटी प्लांट अस्थापित है एवं गीले कच्रे के प्रसंसकरन हेतु 118 नगर निकायों में बायो कमपोस्टिंग प्लांट कारजरत है सेस्ट नगर निकायों में अब सकता के अनुरूप तरलेओं ठोस अप्सिष्टों के निप्टारा हेतु प्रसंसकरन प्लांट का निर्मान साथ निश्चे दो के अंतरगत किया जाएगा चलिए दो के अंतरगत ये कच्रा सॉलिड वेस्ट मेनेजमेंट के लिए तैयारी कर रही है और सभी सहरों में इसको लगाना है लगाएंगे भी इसके लिए आप निश्चिंत रहेंगे करेंगे अब तारांकित प्रस लिए जाएंगे स्री विजय कुमार मंदल मंत्री नगर विकास आवास विवाग उत्तर सलगन है